आज के वीडियो में शेयर करूंगी आपके साथ माय रेसिपी ऑफ हेल्दी बनाना शेक वेल इसकी रेसिपी काफी ज़दा इसी है और इसका टेस्ट भी काफी ज़दा यम है जो लोग भी अपना वेक लॉस करना चाते हैं या फिर हल्दी डाइट को फॉलो करना चाते हैं तो इस शेक को जरूर आड करें अपने ब्रेकफ़ हल्दी ब्रेकफ़स्ट ऑप्शन में वेल एंजिन लोगों को भी यूनो लाइट ब्रेकफ़स्ट पसंद है तो उनके लिए भी यह काफी ज़दा अच्छा ऑप्शन वेल मैंने इसमें शुगर की जगा डेट्स यूज कियें ताट इस खजूर फॉर स्वीटनेस यूँकि यूनो डेट्स जो है वो काफी कर सकते हो बट आपको यह ध्यान रखना है कि इसकी कॉंटिटी है वो आप ज्यादा बहुत ज़दा कॉंटिटी में यूज ना करो माक्सिमाम टू पर डे आप अराम से यूज कर सकते हो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी और इसमें मैंने यूज किया स्किंट मिल्क नॉर्मल स्किंट मिल्क बट अगर जिनको भी PCOS या PCOD के प्रॉब्लम है तो वो इसमें आमिन मिल्क या सोई मिल्क भी अराम से यूज कर सकते हैं तो चलिए पहले हम इसकी देखते हैं इंग्रीडियन्स एंड इन इसकी रेसिपी इसके इंग्रीडियन्स है एक अच्छा पका हुआ केला एक ड्राय डेट यानि की एक खजूर सम पीनट बटर कॉफी पाउडर 250 ml वन कॉप ओफ मिल्क सम आइस क्यूब्स एंड गार्निशिंग के लिए मिक्स सीड और नॉट्स पहले हम ब्लेंडर लेंगे इसमें हम डालेंगे एक अपना बनाना जिसको मैंसे पीस में कर ले रहे हूँ फिर इसमें हम डालेंगे अपना एक ड्राय डेट इसका सीड मैंने निकाल लिया है देन फिर हम इसमें डालेंगे अपना 250 ml of मिल्क अब इसमें हम डालेंगे अल्मोस्ट 1 4 टी स्पून ऑफ कॉफी पाउडर, जिसको स्ट्रॉंग कॉफी पसंदे तो और कॉफी पाउडर भी इसमें आड कर सकता है, अब इसमें आड करेंगे अपना 1 टी स्पून ऑफ पीनट बटर, अब हम इसको करेंगे, अब हम इसको करेंगे ब्लेंड, अब हम से करेंगे सर्फ, मैंने यहां पर एक ग्लास लिया है, इसमें मैं पूर करूंगे अपना शेक, इसको हम गानिश करेंगे, अब जो हमने मिक्सीट और नच्स लिये थे, तो हमारा बनाना शेक है बिलकुल रेडी, जो की है बिलकुल हेल्दी और टेस्टी, तो ये था हमारा हेल्दी बनाना शेक, वेल अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, तो प्लीज दो लाइक, शेर और सब्सक्राइब तो मैं यूटुब चैनल और डोंट फोगेट तो हिट बेल इकन फूर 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 नोटिफिकेशन, और यू वेडियो अच्छाइब तेट्स।